सफलता के लिए योग, गर्दन के अभ्यास।
Both the neurological and the energy system.
कंधे की हड्डियों के बीच और उसके ऊपर तंत्रिका और ऊर्जा प्रणाली बड़े पैमाने पर फैलती है। इसलिए गर्दन को अच्छी स्थिति में रखना बहुत अहम है। गर्दन के इन अभ्यासों को करने के तीन से चार मिनट में आप साफ-साफ देख सकते हैं कि आप अधिक सजग हो गए हैं और शरीर का आलस्य खत्म हो गया है। बड़े पैमाने पर न्यूरॉन फिर से पैदा होते हैं। स्मृति और बौद्धिक तीक्ष्णता भी बेहतर होती है।
अभ्यास करते समय कुछ बातों का ध्यान रखें। कृपया इस अभ्यास को खाना खाने के तुरंत बाद न करें। इसे हल्के या खाली पेट की स्थिति में करना सबसे अच्छा होगा। यह अभ्यास काफ़ी सरल है और चार साल से ज़्यादा उम्र का कोई भी व्यक्ति इसे कर सकता है। अगर आप चश्मा पहनते हैं तो अभ्यास करते समय कृपया उसे उतार दें। गर्दन के अभ्यास। अब हम गर्दन के लिए कुछ खास अभ्यास करेंगे। यह गर्दन और कंधों की सख्त मांसपेशियों को नरम बनाने में आपकी सहायता करेगा। अब हम गर्दन के पहले तीन अभ्यास देखेंगे, कृपया ध्यान दें। अपने पैरों को एक दूसरे से समानांतर और इनके बीच एक आरामदायक दूरी रखते हुए सीधे खड़े हो जाएँ। यह पक्का करें कि आपकी गर्दन रस्सी की तरह ढीली है। गर्दन में किसी भी तरह की अकड़न नहीं होनी चाहिए। आँखें बंद रखें। सांस छोड़ते हुए धीरे-धीरे अपनी ठुड्डी या अपनी चिन सीने तक नीचे लाएँ। यह शुरुआती स्थिति है। अब सांस लेते हुए धीरे-धीरे अपने सिर को ऊपर लाएँ और पीछे ले जाएँ। सांस छोड़ते हुए धीरे-धीरे अपने सिर को सीने तक नीचे लाएँ। यह एक चक्र है, आपको इसे तीन बार करना है। अब हम गर्दन का दूसरा अभ्यास देखेंगे। सांस अंदर लेते हुए धीरे-धीरे आराम से अपना सिर दाईं तरफ मोड़ें, जितना ज्यादा से ज्यादा आप मोड़ सकें। सांस बाहर छोड़ते हुए इसे वापस बीच में लेकर आएँ। अब सांस अंदर लेते हुए धीरे-धीरे और आराम से अपना सिर बाईं तरफ मोड़ें, जितना ज्यादा से ज्यादा आप मोड़ सकें। सांस बाहर छोड़ते हुए इसे वापस बीच में लेकर आएं। यह एक चक्र है, आप इसे तीन बार करेंगे।
अब हम गर्दन का तीसरा अभ्यास देखेंगे। सांस बाहर छोड़ते हुए धीरे-धीरे आराम से अपना दायां कान अपने दाएँ कंधे के पास ले जाएँ, जितना ज्यादा से ज्यादा पास आप ले जा सकते हैं। सांस अंदर लेते हुए इसे ऊपर ले आएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए धीरे-धीरे आराम से अपना बायां कान अपने बाएँ कंधे के पास ले जाएँ। सांस अंदर लेते हुए इसे वापस ऊपर ले आएँ। यह एक चक्र है, आपको यह तीन बार करना है। अब हम गर्दन के पहले तीन अभ्यासों के तीन चक्र एक साथ करेंगे। कृपया खड़े हो जाएँ। अपने पैरों को एक दूसरे से समानांतर और एक आरामदायक दूरी पर रखकर खड़े हो जाएँ। अपनी बाहों और कंधों को ढीला और आराम से रखें। आँखें बंद, सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी ठुड्डी या चिन को धीरे-धीरे आराम से अपने सीने तक लेकर जाएँ। यह शुरुआत की स्थिति है। अब सांस अंदर लेते हुए धीरे-धीरे अपने सिर को ऊपर लाएँ और इसे पीछे ले जाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने सिर को नीचे अपने सीने तक लाएँ। दूसरा चक्र, फिर से सांस अंदर लेते हुए अपने सिर को ऊपर ले आएँ और पीछे ले जाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए इसे नीचे ले आएँ। तीसरा चक्र, यह पक्का करें कि आपके कंधे और बाहें ढीले हैं। इनमें किसी भी तरह का तनाव नहीं होना चाहिए। अब गर्दन के दूसरे अभ्यास के लिए शुरुआती स्थिति में आ जाएँ। आपका सिर सीधा होना चाहिए, आँखें बंद। सांस अंदर लेते हुए धीरे-धीरे आराम से अपने सिर को दाईं तरफ घुमाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए इसे फिर से बीच में ले आएँ। सांस अंदर लेते हुए धीरे-धीरे आराम से अपने सिर को बाईं तरफ घुमाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए इसे फिर बीच में ले आएँ। दूसरा चक्र, दाईं तरफ, बाईं तरफ।
तीसरा चक्र, इसे धीरे धीरे करें। आप अपने सिर को एक पल के लिए रोक सकते हैं और फिर वापस आ सकते हैं। और फिर शुरुआती स्थिति में आ जाएँ। अब हम गर्दन का तीसरा अभ्यास करेंगे। फिर से आपका सिर सीधा होना चाहिए, आँखें बंद। सांस बाहर छोड़ते हुए धीरे धीरे आराम से अपने दाएँ कान को अपने दाएँ कंधे के पास ले जाएँ। सांस अंदर लेते हुए इसे ऊपर ले आएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए धीरे धीरे आराम से अपने बाएँ कान को अपने बाएँ कंधे के पास ले जाएँ। सांस अंदर लेते हुए इसे वापस ले आएँ। दूसरा चक्र, तीसरा चक्र। सांस बाहर छोड़ते हुए सिर को नीचे ले जाएँ। सांस अंदर लेते हुए इसे ऊपर लाएँ। जब आपका अभ्यास खत्म हो जाए तो कृपया आराम से बैठ जाएँ। अब हम गर्दन का चौथा और पांचवा अभ्यास सीखेंगे। पैर एक दूसरे से समानांतर और आरामदायक दूरी पर होने चाहिए। आँखें बंद। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी ठुड्डी को अपने सीने तक ले जाएँ। यह शुरुआती स्थिति है। सांस अंदर लेते हुए धीरे धीरे आराम से अपने सिर को अपने दाएँ कंधे की तरफ़ घुमाएँ। सांस अंदर लेते हुए आपका सिर पीछे जाएगा। सांस बाहर छोड़ते हुए यह वापस नीचे आएगा। पूरा चक्र करें और फिर दिशा बदलकर उल्टी दिशा में करें। यह एक चक्र है, आपको यह तीन बार करना है। और अब गर्दन का पांचवा और आखिरी अभ्यास। अब अपने कंधों को आगे की दिशा में घुमाएँ। सांस अंदर लेते हुए ऊपर जाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए नीचे आएँ। आपको यह तीन बार करना है।
अब अपने कंधे पीछे की दिशा में घुमाएँ। सांस अंदर लेते हुए ऊपर जाएँ, सांस बाहर छोड़ते हुए नीचे आएँ। इसे तीन बार करें। अब हम गर्दन का चौथा और पांचवा अभ्यास करेंगे। कृपया खड़े हो जाएँ। ये देख लें कि आपके पैर एक दूसरे से समानांतर हैं। आँखें बंद। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी ठुड्डी को अपने सीने तक लाएँ। यह शुरुआती स्थिति है। अब सांस अंदर लेते हुए धीरे धीरे आराम से अपने सिर को अपने दाएँ कंधे की दिशा में घुमाएँ। सांस अंदर लेते हुए आपका सिर पीछे जाएगा। सांस बाहर छोड़ते हुए सिर वापस नीचे आएगा। एक बार पूरी तरह से घुमाएँ, फिर दिशा बदलें और दूसरी दिशा में घुमाएँ। हम दो और चक्र करेंगे। दूसरा चक्र, अपने सिर को अपने दाएँ कंधे की दिशा में घुमाएँ। यह पक्का करें कि सिर को घुमाते समय आपका ऊपरी शरीर स्थिर रहता है। दिशा बदलें और बाएँ कंधे की तरफ घुमाएँ। और तीसरा चक्र, इसे सांस के साथ तालमेल बनाते हुए बहुत धीरे धीरे करें। और अब हम गर्दन का पांचवा अभ्यास एक साथ करेंगे। अपना सिर सीधा रखें, ऊपरी शरीर आराम से, आँखें बंद। सांस अंदर लेते हुए अपने कंधों को सामने की ओर घुमाएँ। सांस अंदर लेते हुए ऊपर जाएँ, सांस बाहर छोड़ते हुए नीचे आएँ। ऐसा तीन बार करें।
अब अपना कंधा पीछे की दिशा में घुमाएँ। फिर से सांस अंदर लेते हुए ऊपर जाएँ, सांस बाहर छोड़ते हुए नीचे आएँ। ऐसा तीन बार करें। जब आपका अभ्यास खत्म हो जाए तो आराम से बैठ जाएँ।
दुनिया में कामयाब होने के लिए आपके पास दो बुनियादी खूबियाँ होनी चाहिए। आपके पास योग्यता होनी चाहिए अपने मन और अपने शरीर की क्षमता को निखारने की।